नमस्ते फैमिलीज़, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। चलिए फैमिलीज़, आज बनाते हैं बालों को जड़ से काला करने के लिए एक होम रेमेडी। जी हाँ, ये बहुत पावरफुल है। इसके लिए ले लिया है मैंने आंवला पाउडर। अगर आपके पास ड्राई आंवला है तो आप वो भी इसमें यूज़ कर सकते हो। सिर्फ एक ही चीज़ इसमें चाहिए और कुछ नहीं चाहिए, सिंपल सिर्फ आंवला। और मेन चीज़ है जो इसमें वो है लोहे का बर्तन। कोई भी कढ़ाई या ऐसा बर्तन आप ले लीजिए इसको बनाने के लिए। और सिंपल इसमें पानी डालना है और पानी थोड़ा ज़्यादा डालना है। कोई मेहंदी, कोई कलर आपको इसमें ज़रूरत नहीं है। ये जो रेमेडी है ये बहुत इफ़ेक्टिव रेमेडी है। ये देखो पानी मैंने डाल दिया, इसको घोल दिया, पानी थोड़ा ज़्यादा डालना है और इसको ढक के कम से कम मैं दो दिन के लिए रख दूँगी। जी हाँ, कम से कम आपको इसको दो दिन के लिए रखना होता है। दो दिन बाद आप इसका कलर देख सकते हो कितना ब्लैक हो रखा है। ये देखो, यही वो चीज़ है जो आपके बालों को जड़ से काला करेगी। मेहंदी लगा लगा के जो आपके बाल ख़राब हो रखे हैं, कई लोग काली मेहंदी डाई वगैरह करते हैं बाल, ये होम रेमडी अपनाने से आपके जो बाल हैं वो जड़ से काले हो जाएंगे। चलिए मैं इसको छान लेती हूँ। मैंने कटोरी ले ली है, एक छन्नी ले ली है। आप मलमल के कपड़े से भी छान सकते हो क्योंकि ये पाउडर फॉर्म में है, इसलिए मैं थोड़ा इसको छान लूँगी और छान के इसको कटोरी में फिर मैं इसको अप्लाई करूँगी। जी हाँ, ये जो बाकी बच जाएगा इसको फेंकने की ज़रूरत नहीं है। इसको दोबारा एक बार आप फिर से यूज़ कर सकते हो, पानी डाल के फिर से दो दिन के लिए रख सकते हो। ये देखो कितना अच्छा इसका कलर आया है। चलिए मैं अप्लाई करके एक बार आपको दिखा देती हूँ। आपको अप्लाई करने के लिए एक कॉटन पैड ले लेना। पहले आप मेरे बाल देख लीजिए, एकदम से नेचुरल काले हैं क्योंकि मैं इस रेमेडी को जो है वो अप्लाई करती हूँ। चलिए एक बार अप्लाई करके दिखा देती हूँ। देखो ये कॉटन पैड ले लिया, जैसे आप ऑयलिंग करते हो ना वैसे आपको मांग निकालते जाना है और इसको सिर्फ जड़ों में लगाना है, पूरे बालों में लगाने की इसको ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आपको अपनी जड़ों में ऐसे अप्लाई करना है। ये रेमडी आप ज़रूर अप्लाई करके देखना। ये बच्चों के ऊपर भी आप ट्राई कर सकते हो। अगर किसी के बच्चे के हेयर हो रहे हैं वाइट तो आप ये बच्चों के ऊपर भी ट्राई कर सकते हो। सिर्फ दो घंटे इसको बालों के ऊपर रखना है और साफ़ बालों में इसको लगाना है और नॉर्मल वाटर से इसको फिर अपने बालों को आपको वॉश कर देना है। शैम्पू वगैरह आपको नहीं करना, नेक्स्ट डे आप शैम्पू कर सकते हो, लेकिन जिस दिन ये लगा रहे हो उस दिन प्लेन वाटर से ही आपको अपने बाल है जो वो धोने हैं। ऐसे करके मैंने इसको पूरे अपने बालों पे अप्लाई कर लूँगी और इसको हाथों के साथ बाद में थोड़ी देर के लिए मसाज कर दूँगी, जैसे ऑयल लगाते हैं। पूरी जड़ों में लगाना है इसको, ताकि जो आपके बाल हैं वो एकदम से काले हो जाए। मेरे बालों का जो टेक्सचर है वो बिल्कुल काला है, पहले ब्राउन था, लेकिन जब से मैं ये रेमेडी लगाती हूँ मेरे बाल जड़ से जो है वो काले हैं। आप भी इसको ज़रूर ट्राई करना, ये सच में बहुत असर करती है। जो आप कलर वगैरह वो आपके बालों को डैमेज भी करते हैं, उससे आपके बाल ख़राब भी हो जाते हैं और झड़ते भी हैं। ये नेचुरल सी होम रेमेडी है, ट्राई करना और अपना फीडबैक देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।